नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका FM NEWS पर। मेरा नाम है अंकुर पांडे। रुक करते हैं मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ से जुड़ी हुई खबरों का। विधानसभा के बजट सत्र के दसवें दिन सदन में महू कांड पर विपक्ष ने जमकर हंगामा किया है, जिसके बाद विधानसभा की कार्यवाही सोमवार तक के लिए स्थगित कर दी गई है। आज कार्यवाही शुरू होते ही कांग्रेस विधायक बाला बाला बच्चन ने इस मुद्दे को उठाया है। मृत युवती और युवक के परिजनों पर मामला दर्ज करने का विरोध किया। वे गृह मंत्री से इस्तीफा देने की मांग कर रहे थे। उधर विधायक विजय लक्ष्मी साधौ रात रोते हुए सदन से बाहर चली गईं। आदिवासियों पर हो रहे अत्याचार पर पूर्व मंत्री विजय लक्ष्मी साधौ का सदन में दर्द छलक पड़ा है। वे सदन से रोते हुए बाहर निकली और कहा, सरकार आदिवासियों और महिलाओं के साथ अन्याय कर रही है। इससे पहले सदन में जैसे ही हंगामा तेज हुआ तो संसदीय कार्य मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने महू कांड पर जवाब देते हुए कहा, पीएम रिपोर्ट के अनुसार युवती की मौत करंट लगने से हुई है। सीसीटीवी फुटेज में थाने पर हमला करने के आधार पर तेरह या सत्रह लोगों पर केस दर्ज किया गया है। मृत युवती और युवक के परिजनों पर भी मामला दर्ज हुआ है। हालाँकि जांच में किसी के साथ भी अन्याय नहीं होगा। महू में पुलिस गोलीबारी में आदिवासी युवक की मृत्यु एवं एक आदिवासी युवती की हत्या के मामले में कांग्रेस आदिवासी नेताओं के ने जांच दल ने अपनी जांच रिपोर्ट पीसीसी अध्यक्ष कमलनाथ को सौंपी। जांच दल ने कांतिलाल भूरिया, बाला बच्चन, पांचीलाल मेड़ा और झूमा सोलंकी शामिल थी। जांच दल में महू पहुंचकर पुलिस गोलीबारी में मारे गए आदिवासी युवक भेरूलाल के पिता मदन सिंह छारेल और विधानसभा महेश्वर में मृतिका आदिवासी युवती से मुलाकात की।